हेलो स्टूडेंट्स, मैं शाइन लूथरा। आज मैं आपको इस वीडियो में क्लास सिक्स की साइंस Hindi Medium पार्ट सात पौधों को जानिए करेंगे। इस पार्ट के अंदर हम पौधों के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, कि पौधों की जो शाखाएँ होती हैं, उसकी जो जड़ें होती हैं, उसका जो तना होता है, उन सब के बारे में, पत्तियों के बारे में, फूलों के बारे में बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। बाहर निकलकर अपने चारों ओर के पौधों का परीक्षण कीजिए, यानी कि आप देखें कि वो किस तरीके के हैं बाहर निकल के। क्या आप देखते हैं कि कुछ पौधे छोटे हैं और कुछ विशाल काया? कुछ पौधे छोटे होते हैं, कुछ बहुत बड़े होते हैं, जबकि कुछ धरती पर हरे धब्बों की तरह दिखाई देते हैं। कुछ पौधों की पत्तियाँ हरी होती हैं, जबकि कुछ की पत्तियाँ लालिमा युक्त यानी कि लाल होती हैं। कुछ पौधों के फूल बड़े एवं लाल हैं, कुछ नीले तथा कुछ पौधों के पुष्प ही नहीं होते, यानी कुछ के कुछ पौधों में फूल ही नहीं आते। आपने अपने घर के आसपास, विद्यालय के रास्ते में, बाग बगीचे एवं विद्यालय प्रांगण में अनेक हरे पौधे देखे होंगे। आइए हम पौधों के विभिन्न भागों के विषय में जानें। इससे हमें विभिन्न प्रकार के पौधों के बीच अंतर समझने में सहायता मिलेगी। क्या आप चित्र सात दशमलव एक के पौधों के तने, शाखाओं, जड़, पत्तियाँ इत्यादि को नामांकित कर सकते हैं? इन भागों में रंग भरिए, यानी कि इस चित्र की बात हो रही है। हम इस पार्ट के अंदर जो मेन मेन पॉइंट है उसको समझेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हेडिंग क्या है? शाक, झाड़ी एवं वृक्ष। शाक, झाड़ी और वृक्ष क्या होता है ये हम जानेंगे। हरे एव, यहाँ पे देखो शाक, झाड़ी और वृक्ष तीनों की यहाँ पे फोटो जो है, पिक्चर यहाँ पे दे रखी है। शाक, झाड़ी और वृक्ष। हरे एवं कोमल तने वाले पौधे शाक कहलाते हैं, वे सामान्यतः छोटे होते हैं। हरे एवं कोमल तने वाले, ठीक है, वो सामान्यतः क्या होते हैं? छोटे। जैसे कि ये ये क्या है? ये है शाक, ठीक है, अक्सर इनमें कोई शाखाएँ नहीं होती। दूसरा है ये झाड़ी और तीसरा है वृक्ष। तो झाड़ी कैसी होती है? कुछ पौधों में शाखाएँ तने के आधार के समीप से निकलती हैं, तना कठोर होता है परंतु अधिक मोटा नहीं होता, इन्हें झाड़ी कहते हैं। कुछ पौधे बहुत ऊँचे होते हैं तथा इनके तने सुदृढ़ एवं गहरे भूरे होते हैं। इनमें शाखाएँ भूमि से अधिक ऊंचाई पर तने के ऊपरी भाग से निकलती है, उन्हें वृक्ष कहते हैं, ठीक है। उसके बाद हम आगे पढ़ेंगे। कमजोर तने वाले पौधे सीधे खड़े नहीं हो सकते और ये भूमि पर फैल जाते हैं, इन्हें वि विसर्पी लता कहते हैं। यहाँ पे जो है ना आपको कुछ यहाँ पे आरोही लता की यहाँ पे कुछ कुछ पिक्चर्स दे रखी है, साथ साथ में जो पिक्चर्स होंगी मैं आपको वो दिखा दूँगी। उसके बाद जबकि कुछ पौधे कुछ पौधे आसपास के ढांचे की सहायता से ऊपर चढ़ जाते हैं और ऐसे को आरोही, जैसे कि मनी प्लांट जैसा होता है, इसको आरोही पौधे कहते हैं। जो किसी के सहारे से कोई धागा या कोई रस्सी या कोई इस तरह से स्टैंड कोई लगा हो तो उसके सहारे से वो बढ़ने लग जाते हैं। ठीक है, ये शाक और पेड़ों से भिन्न है। ठीक है, उसके बाद हम देखते हैं आगे पत्ती। पत्ती क्या होती है? अपने आसपास के पौधों की पत्तियों को देखकर अपनी नोटबुक पे अपने चित्र बनाएं। क्या इन सभी की आकृति, आकार एवं रंग एक जैसे हैं? यह तने से किस प्रकार जुड़ी है? पत्ती का वह भाग जिसके द्वारा वह तने से जुड़ी होती है उसे क्या कहते हैं? वर्णवृत्त कहलाता है। कौन सा भाग? यह तने के किस प्रकार जुड़ी होती है? पत्ती का वह भाग जिसके द्वारा वह तने से जुड़ी होती है उसे वर्णवृत्त कहलाता है। वर्णवृत्त होता है ये, ठीक है, इससे जो है ये, ये जो है जुड़ी होती है। पत्ती के चपटे हरे भाग को फलक, ये ये है फलक कहते हैं। क्या आप आ, क्या आप अपने आसपास के पौधों की पत्तियों के इन भागों की पहचान कर सकते हैं? क्या सभी पत्तियों में वर्णवृत्त होता है? ये आपने देखना है। उसके बाद क्रियाकलाप तीन देखेंगे। एक पत्ती को एक सफेद कागज अथवा अपनी कॉपी के पन्ने के नीचे रखिए, जैसे कि यहाँ पे दिखा रखा है। तरीके से एक ही स्थान पर दबाकर पकड़कर रखें। अपनी पेंसिल को तिरछा पकड़िए और उसकी नोक से कागज के उस भाग को जिससे नीचे, जिसके नीचे पत्ती है, धीरे धीरे रगड़िए, यानी कि शेडिंग टाइप आपने करना है। क्या आपको कुछ रेखाओं के साथ छाप दिखाई देती है? क्या यह छाप पत्ती की तरह है? पत्ती की इन रेखित संरचना को शिरा कहते हैं, यानी कि जो पत्ती के ऊपर जो रेखाएं होती हैं उसको शिरा कहते हैं। क्या आपकी पत्ती के मध्य एक मोटी शिरा दिखाई देती है? पत्ती के बीच में हमने देखा होगा एक मोटी शिरा होती है जिसे मध्य शिरा कहते हैं। पत्तियों पर शिराओं द्वारा बनाए गए डिजाइन को शिरा विन्यास कहते हैं। ठीक है, यदि यह डिजाइन मध्य शिरा के दोनों ओर जाल जैसा है तो यह शिरा विन्यास जालिका रूपी कहलाता है। ठीक है, आपने देखा होगा कि घास की पत्तियों की यह शिराएं एक दूसरे के समानांतर, ऐसे शिरा विन्यास को समानांतर शिरा विन्यास कहते हैं। यानी कि जिस जो घास की पत्तियां होती हैं उनको समानांतर शिरा विन्यास कहते हैं। जल की बूंदें जो है पत्ती की जल वाष्प के रूप में निकली। इस क्रिया को देखो, यहाँ पे कुछ क्रियाकलाप हुआ है, इस क्रिया के बारे में बात हो रही है कि इस क्रिया को वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। जब आप इसको पढ़ोगे तो आपको इजीली समझ आ जाएगा, बहुत इजी जो है इसमें क्रियाकलाप दे रखे हैं, आपको पढ़ते ही जो है पता चल जाएगा। ठीक है, हमने अध्याय दो में देखा था कि कच्चे आलू में भी मांड उपस्थित होती है। आलू में यह मांड पौधे के अन्य भाग से आकर एकत्रित हो जाती है, यानी कि पौधों से ही जो है ना मांड आलू में आ जाती है, परंतु पत्तियाँ प्रकाश को हरे रंग के एक पदार्थ एक पदार्थ की उपस्थिति में अपना भोजन बनाती हैं। इस प्रक्रिया में जल एवं कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करती है। इस प्रक्रम को प्रकाश सिलेक्शन संश्लेषण कहते हैं। किसमें? देखो, आलू में जो मांड है पौधों के अन्य भाग से आकर एकत्रित हो जाती है, परंतु पत्तियाँ प्रकाश को हरे रंग के एक पदार्थ की उपस्थिति से अपना भोजन बनाती हैं, जिसको इंग्लिश में क्लोरोफिल कहते हैं। जो हरा रंग पत्तियों का होता है ना, उसी से वो भोजन बनाती है, लेकिन उसके लिए उसको साथ में क्या चाहिए होता है? प्रकाश भी चाहिए होता है, जिससे वो भोजन बनाती है। इस प्रक्रिया में भोजन बनाने के लिए जल, कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग भी करती हैं और इस प्रक्रम को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। इस प्रक्रम में ऑक्सीजन निष्कासित होती है, यानी कि वो पौधे जो हैं ऑक्सीजन छोड़ते हैं जब वो भोजन बनाते हैं। पत्तियों द्वारा संरक्षित भोजन अतः पौधों के विभिन्न भागों के में मंडल के रूप में संग्रहित हो जाता है। ठीक है, उसके बाद हम पढ़ते हैं जड़। जड़ क्या है? जड़ देखो, इसमें जो है दो तीन तरह की दे रखी है, यहाँ पर दे रखे हैं, यहाँ पे भी है। हमने देखा है कि पौधों को भूमि से खींचकर आसानी से नहीं निकाल पाते, उन्हें मिट्टी खोद कर निकालना पड़ता है। जड़ें पौधों को मिट्टी में मजबूती से जमाए रखती हैं। इन्हें मिट्टी के पौधों का स्थिरक कहा जाता है, मतलब उसको स्थिर कर लेती हैं, तो इसको स्थिरक भी कहा जाता है। किसको? जड़ों को, क्योंकि वो मिट्टी में उसको पकड़ लेती हैं। ठीक है, उनकी मुख्य जड़ों को मूसला जड़, जो जड़ें हैं, जिन पौधों की जड़ें यहाँ पे दिखा रखी हैं दो तरह की, एक है मूसला जड़, एक है रेशेदार जड़। तो जो मूसला जड़ किसे कहते हैं? उनकी मुख्य जड़ को मूसला तथा छोटी वाली को पार्श्व जड़ कहते हैं। जिन पौधों की जड़ें सात दशमलव एक सात बी के समान है, यानी कि जो इस तरीके की हैं, उनमें कोई मुख्य जड़ नहीं होती, सभी जड़ें एक समान दिखाई देती है। इन्हें झकड़ा जड़ तथा रेशेदार जड़ भी कहते हैं। जो इस तरीके की होंगी ना, फैली फैली, ये रेशेदार हो गई। जो इस तरीके की होती हैं, ये हो जाती हैं मूसला मूसला जड़। ठीक है, उसके बाद हम देखते हैं आगे। उसके बाद आ जाता है पुष्प, यानी कि फूल। खिले हुए पुष्प का प्रमुख भाग कौन सा है? यह पुष्प की पंखुड़ियाँ हैं। विभिन्न पुष्प की पंखुड़ियाँ अलग अलग रंगों की होती हैं। आपके विचार में कलिका में यह पंखुड़ियाँ कहाँ बंद थी? कली का प्रमुख भाग कौन सा है? क्या आपने ध्यान दिया यह भाग छोटी पत्ती की भांति दिखाई देता है, इसे बाह्यदल कहते हैं। पुष्प के बाह्यदल या पंखुड़ी की भली भांति अवलोकन कीजिए। यानी कि यहाँ पे दे रखा है, ये पंखुड़ियाँ हैं, ये जो ये वाला हिस्सा है ये क्या है? बाह्य दल है। ठीक है, तो यहाँ पे उन्होंने यही समझाया हुआ है। उसके बाद यहाँ अब चित्र सात दशमलव दो दो में पुष्प के भाग यानी कि फूल के भाग। अब इसके अंदर एक पुंकेसर और एक स्त्रीकेसर होता है।
अब ये चित्र को देखिए सात दशमलव दो तीन को, इसमें ध्यान पूर्वक देखिए, इसमें विभिन्न पुष्पों के पाए जाने वाले विविध प्रकार के पुंकेसर दिखाए गए हैं। क्या आप पुंकेसर के दोनों भागों को पहचान सकते हैं? देखो ये पुंकेसर होता है, ये वाला भाग, ठीक है, और यही यहाँ पे सिर्फ पुंकेसर दिखा रखा है। इसका एक भाग जो है परा, परागकोश होता है, ये जो नीचे वाला भाग होता है इसको तंतु कहते हैं। अपने पुष्प के पुंकेसर की संख्या ज्ञात कीजिए, एक पुंकेसर का चित्र बनाकर उसे नामांकित कीजिए। उसके बाद आ जाता है आगे स्त्री केसर। पुष्प के केंद्र में स्थित भाग को स्त्री केसर, ये देखो इसके जो बीच में स्थित होता है ना ये भाग, इसको स्त्री केसर कहते हैं। यदि आप इसे पूरी तरह से नहीं देख पा रहे हो तो पुंकेसर हटा दीजिए, यानी कि पुंकेसर को हटा के देखना होगा। यहाँ पे जो ये वाला भाग है इसे स्त्री केसर कहते हैं, जो ये मोटा होता है, ठीक है। और चित्र सात दशमलव दो चार में की सहायता से स्त्री केसर के भाग को पहचानिए। अपने पुष्प के स्त्री केसर को स्वच्छ नामांकित चित्र बनाइए, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होता है, अब एक पुष्प में अंडाशय की संरचना का ध्यान अध्ययन करें। यह स्त्री केसर का सबसे बड़ा निचला एवं फूला हुआ भाग है, यानी कि ये वाला भाग। इसके आंतरिक संरचना के अध्ययन में इसे काटना पड़ता है, यह जानने के लिए कि अंडाशय को किस प्रकार काट आ, काटा जाए, ठीक है। इसमें ए और बी दोनों को ध्यान से देखिए। उसके बाद काटने के बाद अंदर से क्या निकलता है, ये बीजांड, यानी कि इसके अंदर क्या होते हैं, बीज होते हैं। अलग अलग पुष्पों के दो अंडाशय लीजिए। आप अंडाशय को एक स्लाइड अथवा प्लेट पर चित्र सात दशमलव दो पांच जैसे कि यहाँ पर है, इस तरीके से रखकर उसे दो प्रकार से काट सकते हैं। अंडाशय को काट को सूखने से बचाने के लिए प्रत्येक काट को पर जल की बूंदें रखिए। आवर्धक लेंस की सहायता से अंडाशय की आंतरिक रचना का अध्ययन कीजिए। क्या आपको अंडाशय में छोटी छोटी गोल संरचनाएं दिखाई देती हैं? इन्हें बीजांड कहते हैं। अंडाशय के आंतरिक भागों को अपनी नोटबुक के चित्र बनाएं। कुछ और पुष्पों का भी अध्ययन करें। यानी कि मेन चीज यही है कि हमने जो देखा फूल के अंदर एक पुंकेसर एक स्त्री केसर होता है, और स्त्री केसर को हम इस तरीके से जो मोटा वाला भाग होता है उसको काट के उसके अंदर से बीजांड निकलते हैं, ठीक है। तो ये मेन मेन जो पॉइंट है मैंने आपको समझा दिए इस चैप्टर के कि पौधे, शाखाएं, तना और ये जड़, फूल, पुष्प, ये सब हमने मेन मेन पॉइंट पढ़ लिए, जिससे रिलेटेड जो है question answers होंगे और ये प्रमुख शब्द होंगे। तो अब हम जो है आगे इसके प्रमुख शब्द और इसके प्रश्न उत्तर करेंगे।
पहला प्रमुख शब्द है आरोही। आरोही क्या है? पौधे जो आसपास के ढांचे की सहायता से।
सातवां है पार्श्व जड़, मुख्य मूसला जड़ से निकली छोटी जड़ें। मध्य शिरा, पत्ती के मध्य में एक मोटी शिरा, बीजांड।
रूपी शिरा विन्यास हो तो उसकी जड़ें किस प्रकार होंगी? मूसला जड़। क्या आप पत्तियों को देखे बिना उनकी पहचान कर सकते हैं? कैसे? हाँ।